जी हाँ दोस्तों, ABD विलियर्स और ग्लेन मैक्सवेल इन दोनों गजब की पारियां खेल रहे हैं। एक कह सकते हैं कि करिश्माई पारियां खेल रहे हैं, जिसकी वजह से ROYAL CHALLENGERS BANGALORE पॉइंट्स टेबल में नंबर वन पर नजर आ रही है। शुरुआती तीन मुकाबले लगातार तीनों जीत लिए हैं, लेकिन कोलकाता के साथ मैच खत्म होने के बाद चहल ने डिविलियर्स से मैक्सवेल के साथ खेलने से जुड़ा सवाल पूछा। इस पर उन्होंने कहा कि जब मैं खेलने आया था तब मैक्सवेल काफ़ी थक चुके थे। उन्होंने मुझसे कहा था कि वह दौड़कर ज़्यादा रन नहीं ले सकते, फिर भी मैंने उन्हें एक और दो रन लेने के लिए बहुत दौड़ाया। वो लेकर इसी बात से मुझसे गुस्सा हो गए थे। यानी कि मैक्सवेल दोस्तों बहुत देर से खेल रहे थे और डिविलियर्स ने नई एंट्री मारी थी मैदान पर। और आप जानते हैं कि जब डिविलियर्स और कोहली मैदान पर होते हैं तो कितनी तेज़ी से रन दौड़ते हैं, लेकिन जब डिविलियर्स और मैक्सवेल मैदान पर थे तो डिविलियर्स को मैक्सवेल ने साफ कह दिया था कि वो ज़्यादा रन नहीं दौड़ पाएंगे। लेकिन आपको बता दें कि किस प्रकार से उन्होंने आगे कहा कि वो मेरी तरह ही खेलते हैं, हम दोनों मैच पर अपना असर पैदा करने की कोशिश करते हैं। इस मैच में भी हमने ऐसा ही किया। हमें पता था कि अगर अच्छी साझेदारी कर सकते हैं तो हम बड़ा स्कोर खड़ा कर देंगे, और वो हमने करके भी दिखाया। अंत में शुरुआत वहां पर मैक्सवेल ने दिखाई और डिविलियर्स ने मैच का अंत करा, कह सकते हैं जो फर्स्ट इनिंग थी, जिसकी वजह से टीम ने एक शानदार जीत हासिल करी थी तीस प्लस रनों की। तो ये दोस्तों नाराज़गी भी अपनी अलग जगह है, क्योंकि मैक्सवेल थक चुके तो उसमें कोई बात ही नहीं, लेकिन डिविलियर्स अब भी संन्यास लेने के बावजूद भी इतनी खतरनाक पारियां खेलते हैं, वो सचमुच हैरान कर देने वाली बात है। T20WROLDCUP में ABD विलियर्स की वापसी का इंतजार हम सभी को रहेगा। next9sports की रिपोर्ट।